तो माई डेर स्टुडेंट यह है बी ए फिप्त समस्टर हिंदी का पूरा पूरा माडल पेपर कुष्टन पेपर जिन जिन भी इन्वर्शिटी वा कॉलेज में हमारे स्टुडेंट परिच्छा देने वाले हैं इस बार फिप्त समस्टर की ठीक है और उनका सब्जेक्ट तो उनको एक कमप्रीट वीडियो जरूर देखनी चाहिए आपको आज पता चल जाएगा कि जो फिप्त समस्टर का जो हिंदी का पेपर है वो कैसा होने वाला है किस प्रकार के कुष्चन पूछे जाने वाले हैं और पैटरन क्या होने वाला है और ऐसे कौन-कौन से कुष् पीडियो देंगे महां संग्राम वीडियो देंगे कुर्मला के कम्प्लेट अस्टुडिमेटर यहां पर आपको मिलने वाला ठीक है और हमने आप सभी क्लिब एफसाइड भी बना दीए तो वीडियो ग्रेस्वेशन में उसका भी लिंक मिल जाएगा उससे जवान होकर वहा उसका नाम है हिंदी लिट्रेचर यानि कि हिंदी शाहित और प्रस्न पत्र का नाम है साहित तसाफ्तर और हिंदी अलोचना यह है हिंदी का फर्ष्ट पेपर जिंच आत्रों को नहीं जानकारी उनके लिए मैं बता दे रहा हूँ कि फिप्त शमस्टर में आप गए हैं तो पिप्तिन समस्टर में जतने भी आपको सब्जक्ट रहेंगे उसके दो पेपर होंगे, फॉसन पीपर होंगे के दो बोली इ cuánt क्वैपर होंगे звуч पहले का पहला प्रचन है कि भरत मुनिके अनुजसार रसों की संख्या कितनी हैं उनके नाम लिखिए बहुत ही रामबार और बहुत ही महात्पूर्ण प्रश्ण है आपके एक्जाम के लिए आज की इस वीडियो से सिर्फ हो सिर्फ हम आपको वो सारे कोश्चन मताएंगे जिनके आने की सबसे ज्यादा उमीद है और बार बार पूछे जा रहे हैं तो ध्यान पूर्बक उनको नोट कर लीजिए मैं बता रहां उनको नोट करते चरिए और बाद में इनका उत्तर कहां पर मिलेगा कैसे मिलेगा उसकी जानकरिम आप पुद्दे देंगे ठीक है तो पहला प्रस्ण रामबार है नोट करिए यह आएगा पक्काता है काब भी कविता होती है तो उसके कुछ गुड होते तो उन गुडों की संख्या इętनी होती है किसी बीकर काब की जो होते हैं ठीक है उसके बारे में आपको लिखना उसकी परिभाफाल है नाम भी लिखना थे हैं और वह1 प्रत10-00 घुल रोपक के प्रमुख भेदों के नाम लिखे, तो 吉सा नहींर सबीस नहीu को आज होता लेकिन ज़्यादा तर परिछाओं में आया है तो इसको आप नोट कर लिजे तुरंद के तुरंद अगला है कि का बहेत का बहेत एक बहुत ही महात्पूंट प्रस्ण है आने वाली दिनों में हमारी कि रित्षिद्धान्त के पिता कौन है जनक कौन है ठीक है तो यह पांचों के पांचों कोश्चिन आप लोगों के लिए कि महात्पूंट साबित हो सकते आग्जाम के लिए जो जो मैंने विश्चेश करके बताएं उनको जरूर धान देना है जैसे कि पहला दूसरा और ये तीसरा और चौथा ठीक है और रूपक वाला भी आ सकता है अब आ जाएंगे हम खंडबा की और यहां पर आपको देखेंग है उदाहरण सहिति परिभाफा देजिए नोट का लिए रामबार प्रश्ण है यह प्रश्ण दोहजार जब से मालेजिए फिप्त समस्टर चालू हुआ है यह आप लोग का है फक्ति हैं कि जब से फिप्त समस्टर की पर इच्छाएं की सुरुवात हुई है तब से लेकर यह प्रश्ण हमेशा देखनेों को मिला है मैंने प्रिबियस एर के माडल पेपर्स को उठा उठा के देखे हैं तो यह इंपॉर्टन कोश्चिन नोट कर लिए अगला कि सब्सक्तियों को अर्थ को उदाहरण सहित पर भाफित कीजिए सब्सक्ति कोई भी सब्सक्त होता है तो इसके पाँच कुछ ने कुछ पावर मतलब कि सक्तिया होती जैसे की एक्जांपल में आपको बता दे रहा हूं क्रांती क्रांती एक सब्द है इसमें देखे कितनी पावर है ठीक है और एक डर डर के अंदर भी है तो उसमें पावर तो है ही डर डर सब्द है क्रांती सब सब्द है इन दोनों में अलग अलग डर है एक में थोड़ा तगड़ा वाला है और एक में थोड़ा नारमल वाला है ठीक है लेकिन दोनों में पावर है इस इतार जितने भी सब्द होती है उसमें अलग अलग पावर से होती है तो उनके बारे में लिखना है अफला महात्पूर्ण प्रस्ण है तब जहां तक पर इच्छाओं में आया है इसलिए बोलना उसको नोट कर लीजिए ठीक है तिन कुश्चिनों को नोट कर लीजिए राम चंद्शुकुल जी की अलोष्णा दस्ट क्या है विस्तार से समझाई है मतलब कि जो अलोष्णा एक विधा है तो राम चंद्शुकुल जी ने अलोष्णा को किस नजरीव देखा है उन्होंने उसके बारे में क्या कहा है कि द्रश्ट से उसको इसके बारे में बताया है उस चीज़ को लिखना है एक महात्पून प्रस्ण यह भी शाबित हो सकता है अगला के काब का सुरूप हर ठीक है काब विक भेड़ यह काब है तो ठीक है काब के सब कोश्चिन जो कि हमेंशा रिपीट हुए इस बार भी होगे नोट कर लिए क्या अगला की माख्ष वाथ क्या है माक्स वाध है बहुत ही महात्पून प्रस्ण है कई बार रिपीट अग्जाम में और इस बार भी सम पता दिया ठीक है उसके बाद आ जाएंगे हम खंड साक्यों यहां पर आपको देखने को मिलेंगे दीरगुत्रे प्रश्ण यानि की जिनको आप लोग विस्तत या फिर इंग्लिस में लॉंगोशन बोलते हैं इसमें भी प्रश्ण का उत्तर दिने से पहले दिसा निरदेश इसको पढ़ लेना है इसको जरूर पढ़ा करें जिनको दिसा निरदेश होती यह बिरिलेंट स्टूडेंट की पहचान होती है क्योंकि इसको पढ़ने से आपको यह पता चलेगा कि हां भाई हमको कितने प्रश्ण करने हैं और उसका उत्तर कितने सब्दों में हमको देना ह है और उस हर एक प्रश्ण के उत्तर देने पर हमको कितने नंबर मिलेंगे यह आपको ज़रूर पढ़ लेना है ठीक है चलिए पहला प्रश्ण है दिर्गुत्रे का कि अलंकार से धांत का अर्थ परिभासा एवम उद्दाहरण सहित ब्रिस्तत वरण कीजिए देखिए यह क पूछा भी गया है और आपकी पर इच्छा लगी उसमें पूरी सम्हावना नोट कर लीजिए हंटर परसंट आगला की आरफ्तु जो कि परमुक विद्ध्वान है इन्होंने अनुकर्ण फिध्धान्त को उदाहरण देते हुए कि किस प्रकार एक्स्प्लिनेशन किया है य आप लोगों के लिए सत्तर प्रस्त महात्पूर्ण साबित हो सकता ठीक है लेकिन जो अगला प्रस्ण आप लोगों को समस्प्रस्त होने जा ला है यह गैरंटी रामबार्ण हंडर परसंट शेवर आएगा नोट कर लीजिए बार बार रिपीट हो रहा है 2020 का पेपर हुआ आप लोग समझ आते कि यह है क्या इसमें क्या लिखना कुछ नहीं सबसे पहले आपको राफ प्रमुक बिद्वान है प्रमुक राजनेतक है समास साफ्त्री है ठीक है और रिचर्ट का संप्रेशन फिद्धांत को उदाहन सबस्ट के तो यह आप लोगों कीगें फिपट्य फिपट्य वला कोश्चन, बक्तब 105% उम्मीद है प्रशन आ भी सकता है और 50% उमीद है कि नहीं भी सकतना मतब कभी कधार आता हमेंसा repeat hunting नहीं होता है कुछ ठीक है है तो इसको आप तयार भी कर सकते हैं तो यह रहा2 समस्टर कि हिंदी का फस्ट पेपर का पूरा का माल पेपर कोईश्चन पेपर इसी तरह का फस्ट जब भी आप पेपर देने जाएंगे तो ऐसे आपको पेपर देखने को मिलेगा ठीक है पहला पेज तरह इसे ही रहे गए यहां पर लिखा रहेगा कौन से वर्ष का सब्जेक्ट लिखा पहला पेपर आपको पहला पेज आपको ऐसे दिखेगा और कुछ इसी परकार के कोईश्चन देखने के मैं यह नहीं कहूंगा कि सेम पर से जो जो मैंने आपको बिसेश्च कोईश्चन बता हैं उनको आपको जरूर तयार कर लेना उनका उत्तर जहान पर अच्छल लिजे स सबके मोबाइल में गूगल है इंटरनेट है तो अभी के लिए आप गूगल का सहरा ले सकते हैं गूगल पर डालेंगे प्रस्ने की भारत मुनी के अनसार रसो की संख्या कितनी है आपको उत्तर आ जाएगा और पढ़ लिजेगा ठीक है अभी के लिए आप इंटरनेट का स सब्सक्राइब कर लिजिए आपको टेलिग्राम अगर वाट्सप पर मैसेज करेंगे तो आपको पीडिए भी दे देंगे कुश्टन एंसर वाली ठीक है इस तरह तैयारी करते रही ऑल दिविष्ट अभी एक्जाम को तो टाइम है तैयारी करते रहे हैं जय हिंद्ध